हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका all about computer network channel में। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको स्क्रीन पर शो भी हो रहा है डैशबोर्ड पर मेरे pfSense firewall के कि 2.6.0 update आ गई है। काफ़ी दिन से मैं वेट कर रहा था 2.5.2 के बाद 3 कब आएगा कब आएगा, लेकिन इन्होंने डायरेक्ट 3 ना लॉन्च करके 2.6.0 ही update लॉन्च कर दी है और ये 14 ऑफ फेब को इन्होंने रात को लॉन्च कर दी थी। हाँ, वैलेंटाइन वाले डे दिन ही <laughs> लॉन्च कर दी थी। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा बग्स इन्होंने फिक्स किए हैं, बस एक ही इन्होंने बेकार चीज़ कर दी इसमें कि ZFS file system को इन्होंने बाय डिफ़ॉल्ट बना दिया है, जबकि पहले UFS file system by default था। ZFS काफ़ी ज़्यादा एडवांस है, मैं मानता हूँ, काफ़ी ज़्यादा यूजेबल है, लेकिन ऑफिस लेवल के लिए ठीक है, जहाँ पर 2 से 3 या 3 से 4 हार्ड डिस्क हम लगाते हैं और उसमें रिडंडेंसी यूज़ करते हैं बैकअप के लिए। एक हार्ड डिस्क फेल हो जाती है तभी हमारे pfSense firewall चलती रहती है कंटिन्यूसली, तो उसके लिए तो ठीक है, लेकिन होम यूजर्स के लिए ये ठीक नहीं है। इतनी ज़्यादा हार्ड डिस्क या ZFS file system rarely कोई यूज़ कर पाएगा। तो इसीलिए मैं आपको फिर ये या सिक्योरिटी वार्निंग समझिए या कुछ भी समझिए, आप कभी भी डायरेक्ट अगर आपने UFS file system use किया हुआ है तो update मत कीजिएगा, आपकी pfSense firewall corrupt हो जाएगी। ठीक है, पहले अपना बैकअप ले लीजिए pfSense firewall का। बैकअप कहाँ से लेते हैं? डायग्नोस में जाकर, बैकअप एंड रिस्टोर में जाकर, ऑल एरिया क्लिक कर कर डाउनलोड कॉन्फ़िगरेशन फाइल, और उसके बाद न्यू फ्रेश इंस्टॉलेशन कीजिए UFS file system select कर कर। यदि आपके पास एक ही हार्ड डिस्क है आपकी pfSense firewall में, तो यदि आपने 2 या 2 से ज़्यादा हार्ड डिस्क लगाई हुई है तो आप ZFS use कर ही रहे होंगे, तो आप डायरेक्ट update कर दीजिए। ठीक है, और इसमें काफ़ी ज़्यादा बग्स फिक्स किए हुए हैं, सॉरी, इसमें काफ़ी ज़्यादा बग्स फिक्स किए हैं इन्होंने, सिक्योरिटी से रिलेटेड भी किए हुए हैं। बस यही एक दिक्कत है। ये देखिए, इन्होंने यहाँ पे बोल भी दिया, ZFS is now the default file system for new installations of pfSense Plus and pfSense Community Edition software, CE यानी कम्युनिटी एडिशन। तो यही दिक्कत है। और देखिए, on all platforms which support booting from ZFS, यदि ZFS से सपोर्ट आपकी बूटिंग सपोर्ट करती है ZFS, आपका फाइल सिस्टम मतलब कंप्यूटर सपोर्ट करता है तो वेल एंड गुड, वरना दिक्कत हो जाएगी, आपकी pfSense firewall corrupt हो सकती है। बाकी बग्स तो बहुत ज़्यादा इन्होंने फिक्स किए हैं 2.6.2 में, और सॉरी 0 में।
देखिए कैप्टिव पोर्टल से रिलेटेड जितने बग्स थे वो सब फिक्स कर दिए हैं। सर्टिफिकेट्स जो रिवोल्यूशन टैब में एरर आता था काफ़ी ज़्यादा, वो भी फिक्स कर दिया। और DHCP ने तो रुला ही रखा था इसके। होता क्या था DHCP IPv4 में, IPv6 तो मैंने यूज़ किया ही नहीं अभी तक। IPv4 में 2.5.2 में यदि कोई यूज़र वायरलेसली कनेक्ट करता था pfSense firewall से और थोड़ी देर बाद डिस्कनेक्ट हो जाता था, तो सेम IP ये कोई और यूज़र अगर कनेक्ट होता था उसके बाद तो उसको असाइन कर देता था, और वो पुराना जो यूज़र जो पहले कनेक्ट हुआ था दोबारा कनेक्ट होता था तो उसको भी वह सेम IP assign कर देता था, और दोनों का नेट नहीं चलता था, दोनों का नेट बिल्कुल टाटा फिक्स हो जाता था। बोल रहा है फिक्स कर दिया, देखते हैं। फिर मैनुअली मुझे DHCP server में जाकर एक का IP change करना पड़ता था स्टैटिक के थ्रू। तो बोल रहा है फिक्स कर दिया तो अच्छा है। DNS resolver से रिलेटेड बग्स फिक्स किए हैं, काफ़ी ज़्यादा बग्स फिक्स कर दिए हैं, इसीलिए इतना टाइम लगा है इनको update लाने में। मैं 14 की रात को ही मैंने इसको 14 फेब को ही मैंने इंस्टॉल कर दिया था, तो अभी तक तो कोई एरर ऐसा आया नहीं है। काफ़ी ज़्यादा मेरे घर पर वायरलेसली यूज़ करते भी हैं इंटरनेट को, लेकिन आज अभी तक DHCP से रिलेटेड वो वाला एरर अभी तक आया नहीं है, तो मुझे लग रहा है कि वो फिक्स हो गया है, तो इसके लिए नेटगेट को थम्स अप है। लेकिन ये जो इन्होंने ZFS को बाय डिफ़ॉल्ट कर दिया है, बस यही दिक्कत दे रहा है, क्योंकि देखिए होम यूज़र्स काफ़ी ज़्यादा पुराने डेस्कटॉप को ही फायरवॉल में कन्वर्ट करते हैं या VMware या वर्चुअल बॉक्स के थ्रू ही यूज़ कर कर अपने होम नेटवर्क को सिक्योर करते हैं। ज़्यादातर तो पुराने डेस्कटॉप को यूज़ करते हैं फायरवॉल के लिए, उसी में इंस्टॉल करते हैं। तो ZFS तो यार होम यूज़र्स के लिए नहीं है ठीक। हाँ, ऑफिस यूज़ के लिए काफ़ी अच्छा है, UFS से काफ़ी ज़्यादा एडवांस है, UFS से काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है, लेकिन तभी जब 2 या 3-4 हार्ड डिस्क आप उसमें इंस्टॉल किए हुए हैं और रिडंडेंसी और या बैकअप के लिए जो आप रेड वगैरह हम सर्वर में क्रिएट करते थे वही है, वही फंडा है। लेकिन <coughs> घर में कौन इतनी हार्ड डिस्क लगाता है, वही बात है बस, और कुछ नहीं। और बाकी बग्स तो आप गिनते गिनते थक जाएंगे। मुझे लग रहा है कि 2 जो स्टार्टिंग में हमने 2.3 पॉइंट से यूज़ कर रहे हैं, उस टाइम तक के जितने बग्स थे धीरे धीरे इम्प्रूव हो रहे थे, वो सभी उसमें इन्होंने फिक्स कर दिए हैं। अच्छा, एक बात तो मैंने नोट की है कि रैम काफ़ी ज़्यादा कम यूज़ हो रही है।
20 यूज़र तक कनेक्ट हो जाते हैं, लेकिन मेरी रैम घर वाले pfsense firewall में 50 से नीचे ही रह रही है, 50% से नीचे ही यूज़ हो रही है। तो ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। बाकी आप यूज़ कर कर देखिए और बताइए मुझे ये आपका ये 2.6.0 आपको कैसा लगा, इसको update कीजिए। मैं फिर आपको दोहरा रहा हूँ वही बात, या फिर मैं अपनी बात रिपीट कर रहा हूँ। अगर आपने UFS file system के थ्रू pfSense install किया हुआ है अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप या VMware किसी में भी, तो डायरेक्ट update मत कीजिएगा, पहले बैकअप ले लीजिएगा, उसके बाद फ्रेश इंस्टॉलेशन कर कर अपना बैकअप DHCP का या DNS का जो भी है वह रिस्टोर कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो मेरी वीडियोस को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए इसी प्रकार के टेक्निकल वीडियोस लाता रहूँ। तो बाय एंड टेक केयर।